समान समारो कायोजन रखेंगे हमारे भी जो पस्तित हैं, आज के मुखे अतीती आधरिनी कनेहलाल जी समय के अभाव के कारण कनेहलाल जी को वैस्तता है थोड़ी सी तो मैं आधरिनी कनेहलाल जी से निवेदन करूँगा कि इन प्यारे विध्धारतियों को आशिरवाद शोरूप, उद्भोधन शोरूप दोशब्द कहें इनके बाद मेहमानों के उद्भोधन के बाद अगली प्रस्तूती गंशाम अगरवाल विद्यारती जो है उनका कोई नरते जो भी है वो अपने नरते और गीत के साथ जो भी है वो तैयार रहे सुची थोड़ी लंबी है इसलिए सारे विद्धारती जिनोंने नाम लिखवा रेके कम समय, समय का थोड़ा द्यान रेके दो मिनिट की प्रस्तुति अपनी दे और तयार रहे कने अलाल जी से निवेदन की आप आशिरवाद सोरूप दोश्राब्दि कहे सम्मानित मंद पाड़ साला कोचिंग के जैसा कि आपने अभी उद्गोजित किया है मुख्य सार थी संजय जी उनकी पूरी टीम और आप सब को पढ़ाने वाले कोचिंग देने वाले जो आपके विविन्दे में इसे हैं उनमें गाइड करने वाले सभी फेकल्टीज इस अस्ता के समस्त पतादी कारी कारिकरता सदस्य और एम मेरे विराजवान इवा सक्ती आप में से कुछ वो लोग हैं जिनका किसी न किसी सिवा के लिए चैन हुआ है जैसा कि भी बताया उनका सम्मान भी होना है भी और दूसरे वो लोग द्यारती बैठे वे हैं अब बैठे वे हैं जो आगे तैयारी कर रहे हैं विविन्ने परिक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं और कुछ उनके अभी वावगंण भी है तो मैं सबसे पहले तो जिनका चैन हुआ है किसी भी सिवा में उनको सबको बहुत-भzin बधाई देना चाहता हो और उनको भी सुबकामना देना चाहता हो कि वो जिस सिवा में चैन हुआ है वहाँ जाकर के वड़ी सफलता पुरवक उस सिवा का निर्वा करें और साथ ही वो अब्बेर्थी जो अभी और आगे तैयारी कर रहे हैं उन सबको भी मैं बहुत बहुत सुब कामना ये देना चाहता हूँ कि आप सब जो हैं अपने लक्ष में सफल हो और आगे जाकर के देश का समाज का अपने स्विम का और परिवार का नाम रोसन करें जिनका चैन हुआ है उनको भी मैं कहना चाहता हूँ जैसा कि भी करनसवाजी पहले बता के गए कि उन्होंने पहले लेव असिस्टेंट की सिवा सुरू की फिर सर्जिन सेक्टर बने उसके बाद में वो आरेस बने तो जो जिनका भी चैन हुआ है वो भी निश्यत रूप से अभी आगे और अपना ध्यन सुरू रखेंगे क्योंकि अभी जहां चैन हुआ है साइद वो उनका लक्षे नहीं है उनका लक्षे और आगे बढ़ना है इसलिए आप सभी प्रसासनिक शेवाँ में जाएं राज्य प्रसासनिक शेवा आरेस और केंद्रिय प्रसासनिक शेवा आईए शित्यादी में आपका चैन हो इसके लिए मुझे आपको सबको बहुत बहुत सुभकामना है मैं अभी दे रहा हूँ अभी से और जिनका चैन हुआ है वो भी आगे बढ़ें और जिनका भी नहीं हुआ है वो भी मैं तो यही कहूँगा कि उसके बाद में वो तुरंदी उनका सिदाही I.S.E.R.S. में सेलेक्शन हो और नहीं तो यह स्टेजेज है क्योंकि बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो सिदाही सेलेक्ट हो जाते हैं I.S. में लेकिन अधिकांस ग्रामीन परिवेस के लोग हैं आप में से वो स्वेम भी चाते हैं और परिवार वाले भी चाते हैं एक बार नौकरी लग जाए तो आप लोगों कि एक बार जो भी नौकरी लग जाए उसके बाद में आप distintos और टैयारी उसके बाद में भी कर सकते हो झा budget है वाँ चाता है आपके सामने और मैं भी आपके सामने हूँ मैंने पहले इंस्यूरेंस की नोगरी की फिर रिजर्व बेंक की नोगरी की फिर वहां मने तैयारी करते करते फिर मेरा रास्तान पुलिस सर्विस में सेलेक्शन हुआ एटी टू में मैंने जोइन किया तो आप भी जो हैं लगातार तैयारी करें मैं 2008 में RPSC में मेरा परी नियुक्ती हुई थी और मैं आपको बताना चाहता हूँ सबसे पहले जो इंट्यू हुए थे वो हुए थे मुंस्पिल्टीज में E.O के लिए लगरेपालिका ये मुंस्पिल्टीज जो है E.O के लिए इंट्यू हुए थे और उनका प्योर्ली सेलेक्शन जो था वो केवल इंट्यू सेलेक्शन था और साइट 66 वेकेंशिस थी उसमें केवल क्वालिक्शन ये थी B.A. B.S.C.R. B.C.R. केवल ग्रेजवेट लेकिन मुझे आज धान है क्योंकि 2008 में मैंने जो R.P.C. जोइन की उसके बाद मुझे लगातार 6 साल तक रहा हूँ हूँ आज से 14 तक तो वो जो फस्ट बैच जो E.O. का आया था उस फस्ट बैच ने लगातार अगले जिन भी इंट्यू आरेस के इंट्यू भी हुए स्कूल लेक्षरर के इंट्यू भी हुए और दूसरी सेवां के भी हुए जो अच्छी सेवां के हुए उनमें वो ही कंडिडेट कई बार देखने को मिलें और उस 6 साल के टिनूर में ही वो जो मुनस्पिल्टी E.O. बने थे उसमें काफी लोग आरेस बन गए तो इसलिए जिनका भी आपका सेलेक्शन हो गया है तो आप इजी हो गए कि भी ठीक है नोकरी हाथ में है लेकिन नोकरी करते करते भी आप अच्छी तैयारी करें ताकि आप जो है निश्यतूप से अपने लक्षे तक बढ़ सको पहले भी आपको बताया कि तैयारी करने के लिए क्योंकि मैं 6 साल वहां रहा हूँ जहां राजस्तान की प्रतेग सेवा का जो करम्चा उसका सेलेक्शन वहीं से होता है मैं जब था तब सबोर्डिनेट कमिशन भी नहीं था हमने टाइम पर हमने ही प्रपोज किया कि आर्क पेसी का बरकलोर भो ज्यादा है तो सबोर्डिनेट कमिशन बने और उसमें सबोर्डिनेट कमिशन बनाय गया तो आज जो वो परिक्षाएं वो सेवाएं जहां इंट्वू नहीं है अर्थात वैसे स्केल तेकर रखिए जो सेकेंड ग्रेड स्केल है उस तक की भरतियां सबोर्डिनेट कमिशन करता है और उसके अलावा जो हाईर सर्विशेज हैं उनकी भरतियां और पिएसी करती है तेकर उसके पहले मैं जब आठ में गया तो हमने पटवारी की भरतिय भी आर्पिएसी से की होस्टल वार्डन्स भी ग्रेड थर्ड में आते हैं उनकी भरतियां भी की सेक्ड ग्रेड और थर्ड ग्रेड टीचर्स की भरतिय भी की लेकिन आप सबोर्डनेट कमिशन जो बढ़ती करता है और हाइर स्रविसेज की आर्पिएसी करती है आपको सब को इस बात का ध्यान है बीच में थोड़ी बात नहीं करें वाया तेकर बीच में जो ये बोल रहें ने आपके लिए बोल रहा हूं मैं जितनी भी सिलेक्शन्स है वो तीन परकार के है परिक्षा से केवल परिक्षा से केवल इंट्यू से और परिक्षा और इंट्यू दोनों से सब इंसेक्ट के आप परिक्षा देते हैं परिक्षा भी होती है फिर इंट्यू भी होता है R.A.S. की परिक्ष़ होती है उसमें तो pre परिक्ष़ होती है man होती है फिर in-fi होता है college lecture बढ़ने के लिए जो आजकल in-fi चल रहे हैं मैं जब था तो purely in-fi से selection था तेक्शन आजकल परिक्ष़ भी होती है और बाद में उसका in-fi होता है तो इसलिए तीनों ही प्रकार के जहां परिक्षा है जहां इंट्यू है और जहां परिक्षा और इंट्यू दोनों जोड़ करके आपका सेलेक्शन होता है तीनों ही के लिए आपको तैयारी भी विविन प्रकार की करनी पड़ती है क्योंकि भी आप परिक्षाएं ही देने वाले हैं तो मैं इंट्यू कैसे होता है क्योंकि आरपेसी में ज़्यादा इंट्यू ज़्यादा होते हैं उसकी तात्यारी जब कभी जो इंट्यू सुरू होंगे उसमें मैं आकर कि आप से चर्चा करूंगा लेकिन परिक्षा के लिए मैं कहना चाहता हूँ कि आप तैयारी करते करते पहले भी आपको बढ़ाया कभी यह नहीं समझें कि यह कम है कि इसकी इंपोर्ड़नस नहीं है और इसकी ज्धा है आपको छोटी सी छोटी बात कבھی भी परिक्षा में भी पूछी जा सकती है क्योंकि आज अगल तो आपके 1.500 कि उसन आते हैं तो कोई छोटा सा किउसन आपकी इंट्यू है तो वहां भी पूछ सकते हैं मैं बता रहा हूं R.A.S. के इंट्यू की बात बताऊँ कि विटामिन सी क्या होता है कि साधानशी बात है ने यह आपको भी थोड़ से हाय लग रही है उस कंडेट ने जो आरेस का कंडेट था उस ने कहा सर मैं आर्स का कंडेट हो कि जो विद्यार दे पीछे जा रहे हैं वहाँ जागे बैट जाईए बहले ही खाना तीन बज़े सुरू होगा इसलिए अब आपको तसलिए तक बात सुननी पड़ेगा उससे इच्छा यहीं बैट जाएं कुछ अच्छा सीखने को मिलेगा रहीं तो मैं जो बता रहा था तो और आर्स के कंडेट का यह जवाब था किसर में तो आर्स है मैंने साइंस नहीं पढ़ी तो मैंने भी तुला तो मैंने लेकिना आप से कुछ्चा है यह उन्वन साथी यूड वी पढ़ा था समा निवग्यान की जब कला होती है ना आपने सब के जनल साइंट का चट्टी सातियों भी होती है उसमें सब आते हैं विटामिन A क्या होता है विटामिन B क्या होता है विटामिन C क्या होती है विटामिन D से सुका रोग हो जाता है विटामिन C से स्कुरीव हो जाती है बढ़ क्या है vietamin C क्या होता है तो व civ क्या सोचेंगा कि ires बनकर तो आ गें हैं ये लेंकर इनको भी ये पता नहीं है कि poor to लिए विटामिन C क्या होता है और आपने चाहे कितने हार्ड जो क्यूसन ने उनका जवाब दिये हो लेकिन इसका जवाब ये दिया आपने नहीं दिया तो सायद बोर्ड आपका सेलेक्शन नहीं करे लेकिन आप सोचते हो नगे साथ मना थे इन्टे वह तेशा हो गया 20 के उसने कुछ है थे मने सब के जवाब दिये दूसरा कहता है कि साथ मैंने तो एक का जवाब नहीं दिया दो का नहीं दिया और उनका सेलेक्षन नहीं होता लेकिन उनका उसका जवाब जो इसमें C, विटामिन C वाला बता दिया, वो सकता उसका सिलेक्शन हो जाए, इसमें नहीं दिया, उसका सब क्या आंसर देते वे भी उसका सिलेक्शन नहीं हो, तो इसलिए मैं बताना चाहता हूँ, आप कभी भी ये नहीं समझें, उसा जैसे सिलेबस ते किया है, यह दि उस सिलेबस में आपके सीनियर लेवल तक की बुक्स जो है, उनके लिए बहुत अच्छी तैयारी हो, NCRT की जो बुक्स हैं, उसमें अभी आपकी फेकल्टीज के सब के आ रहा रहे थे, जोगरावी पढ़ाने वाले, एकोनिक्स पढ़ाने वाले, आर्ट, कल्चर, इस्ट्री पढ़ाने वाले, वोल्टिकल साइंस पढ़ाने वाले, सभी परकार के जो सब्जेक्स कम्पूटर पढ़ाने वाले, और साथ में मैक्स की बात भी आई, तो यह सब पढ़ाने वाले आपकी फेकल्टी जबी सामने आई एक्शली आपके इन परिक्षाओं में इन से समझ में जो है किबल उसी लेवल के क्यूशन सा आते हैं जो आपने सीनियर लेवल के पढ़े हैं लेकिन आपको उसकी अच्छी तैयारी होना चाहिए आप जूँ ही आगे आते हैं तो आप आज ये इसकी तैयरी करने के लिए भी वह सकता है आपको एक सब्जेक्ट जाए सा आप और पेपर लेंगे इस्ट्री या जो ग्राफिया जो भी लेवए उसकी बहुत गहनी स्टेडी चाहिए लेकिन बाकि के जो जी के और जनलल स्टेडी ज नाम ही कहा दी दिया जनलल स्टेडी जूँ है उसमें तो बिलकुल समने बाते आप से कुछ ही जाती है अब जाए आपने सब्जेक्ट के बहुत अच्छी तेयरी कर लिया आपने पीएसडी भी कर रखे हैं उसने तो बहुत पड़ाई कर लिया नेट कर लिया एंफिल कर लिया और फिर पीएजडी भी कर ली लेकिन सेलेक्शन नहीं हुआ और मैं जब आरपीश्यम था एक लड़का जो आया जो में जोग्राफी में बस उसमें की थी उसने इंट्यू देने के लिए जब आया तो मन डिफेंस अकाउंट सरी इसमें मेरा सेलेक्शन हुआ है उसकी ट्रेनिंग कर रहा हूं और केवल में की रिजल्ट आया ही था उसका उस समय अर्थाथ उसने दिये करते ही आईयस का फर्म भर दिया जोग्राफी से में करने लग गया और में करते करते उसका इसमें सेलेक्शन हो गया तो अभी अभी दुबारा क्यों आये हो तो महत्तुम तो आईएस पहले से ही हो अब सभावी के ग्रामिन परिवेस्ट का था तो उसने तुरंट सिद्धी बात किसा मैं तो कि अभी या डिप्टी बढ़ना चाते हैं कि यृण कि ग्रामिन परिवेस्ट में आप जानते हैं यूँ आप लोग जानते हैं यूँ अप लोगों को लेकिन सेन्टर सर्विस में जाते हैं तो वह वो सेंटर इंडिफेंस अकाउंट सेलिक्षिन था अब उसको तो यही लग तो फिर मैं पूरे बोर्ड नहीं हमने उसको समझाया कि आप बहुत अच्छी सर्विस में हो सेवा में हो आप तो जाकर क्या आल निया लेवल पर पहुंच होगे एटार होते होते और आरेस या रपीस बनोगे तुछ आप तुम आई जी बन जाओगे सेकर्टरी बन जाओगे लेकिन उसका तो वही धुन थे नहीं सामय तो आरेस या रपीस ही बनना चाहता हूँ उसका इंट्री बहुत अच्छा इंट्री था तो मैं आपको बताना चाहता हूँ उसने केवल बीए करके एमे करते करते ही और उसका आई एस में सेलेक्शन हो गया बाकि सबके लिए किशत तब बंगे यजब बीए करके आप बीर कर लोगे बीएस के लिए के लिए के वल ग्रेजवेट चाहिए और ग्रेजवेट बीड पेरिंग इस बात की आप पता कि नहीं पता appearing चाहिए जिस साल आप final में परिक्षा देने वाले हो उस साल ये दी I.S. की परिक्षा I.S. का विकेंसी निकली है दी आप apply कर दोगे तो आप I.S. के लिए apply कर सकते हो और आपका selection भी हो सकता है मैं अभी ऐसा एक उधान बाप के बांसवड़ा के लड़के का बता हूँ जिसने बी ए किया फाइनल में था आरेस की विकेंसी निकली अठारा वाली उसने लड़का बादा इंट्रिजेंट था मैंने इसको मोटिवेट किया क्यां कि मैं लास्ट में S.P. बांसवड़ा रहा हूँ इसनाते से मेरा वहाँ के बच्चों से काफी अभी भी संपरक है वी भी में मजाता रहाता हूं आपके तरह जैसे बात करता हूँ बच्चों से काभी भी बात करता रहा हूँ तो पिछड़ा हुआ है आप तो जेपुर में रहते हो लगता है लड़का बड़ा इंट्रिजेंट था पहले अच्छे मार्च थे उसके सीनियर में तो इनुर्श्य में अडिमिस्न लिया आले कि नहीं हो मैंने बर्रावाद में चला गया वापस साम मुझे तो जेपुर का मा हो गया हो उसने महीं बीएड करना शुरू कर दिया और साथ-साथ ओपन से उसने में करना शुरू कर दिया इसली से उस बीच में उसका में का रिजल्ट भी आ गया इंट्यू भी हो गया उस दो साल में वह उसका आर्यस में सेलेक्शन हो गया उसने बीएड कर ली और उसने ऑपन से में में इसी में भी इसलिए मैं करना चाहता हूं कि आप लोगों को निराज होनी कि आपके बाद समय बहुत महत्पुन है कि समय का आप कैसे सदूप्यों करते हो और साथ ये भी है किया पढ़ते हो निश्य रूप से पढ़ते हो बोट मेहत्व पुन है इसके लिए आपकी हर्ता कि का हर जो सब्सक्रोंख कि बड़ी कुछाय की बात है तो आपको गाइड करने वाले क्योंकि मैं आज आप Libre में नहीं बता सेकता, वो डे टूडे आपको डैली बता दी रहते हैं, तो उनके guidance में, आप क्या पढ़ते हो लेकिन कैसे पढ़ते हो दोनों ही बाते हैं उनसे पूछें, और वो जईस्परकार शेंपको guide करते हैं, आप अचछी करें मैं एक लिसोड में आपको यह पता कि आप मेहनत करें और किसी को छोटा बढ़ा नहीं समझे क्योंकि आपके पास समफ हो समय है अभी तो है आपको मेस्स नहीं आती होगी लेकिन आपको सरम नहीं आनी चाहिए इस बात को आपका जो भाईया जो छोटा भाईया जो six में पढ़ रहा है उसकी मैस की किताब आपको भी भी पढ़नी चाहिए अभी नए वाला जो सिलेबस आया ने उसमें अर्थमेटिक है उसमें परतिशत निकालना व्याज निकालना एक प्रनाली यह हैं यह हैं यह दि मालें उनके देड़ सो में से दस क्यूसरा आ गए अच्छी त सब्सक्राइब करना चाहिए आपको नए शिरेशिक करके क्योंकि वह जब बेसिक नहीं आई कि तो आपको आगे नहीं बढ़ पाव गए तो बेसिक से तियार करके आपके जो टीचेर्स बटें फेकल्टी बटें सब प्रकार के बेसिक सो और आपको हायरो सब बताने के बिद्राश नहीं करें अच्छी तैयारी करें और जब यहां आए हो आप घरवाल छोड़ करके हैं बैठे हुए हो आगे जाकर के जिंदगी में सफल हो आपके ताकि आपके घरवालों के भी बड़ी खुसी हो आपको भी जीवन में आपका एक एदी इमालेजी आप सुना बड़ी खुसी के बात है आज युवाओं में वैसे में कोई समनने उस रूप्षे में कभी मना ही लेकिन बड़ी खुसी इस बात की भी आज युवाओं में अपने आपको पाकर के में बड़ी खुसी और मैसूस करा हूं कि आप लोग जा है क्योंकि क्योंकि आज इस पार के और से जनम दिन की हार्दिक सुकामनाई सर्व थेंक यू थेंक यू थेंक यू इसलिए आज यूवाओं में पाकर के बड़ी खुशी होती है मैं जाता रहता हूं यहीं नहीं हूं अभी मैं कुछा मन गया था क्रिफ दोस्तों बच्चों को ऐसी मोटिवेस्ट में आत